देखिए, Modi जी ने एक गाना गुनगुनाया कि भारत हमको जान से प्यारा है, और मुझे लगता है कि पूरे देश के लोग उसको गुनगुनाते हैं कि भारत हमको जान से प्यारा है। लेकिन भारत में ही कुछ लोगों को मुग़ल प्यारे हैं, कुछ लोगों को अंग्रेज प्यारे हैं और भारत से नफरत है। फिर सोच रहे हैं कि ये कहीं जहर ना हो, तुष्टिकरण जो हम करते हैं हमारे वोट ना खिसक जाएं। भाई मुगलों वाले वोट, अंग्रेजों वाले वोट, इनका क्या होगा? तो विपक्ष में खूब घमासान मचा हुआ है। हम तो आपके चैनल पर भी गुनगुना रहे हैं कि भारत हमको जान से प्यारा है और आगे भी गुनगुनाते रहेंगे कि भारत हमको जान से प्यारा है। विपक्ष को एक बीमारी हो गई है और उस बीमारी का इलाज जनता कर रही है, लेकिन फिर भी अभी बीमारी जा नहीं रही है। मुझे लगता है आने वाले चुनाव में ये बीमारी चली जाएगी। विपक्ष को बीमारी ये हो गई है कि Modi जी अगर देश के लिए भी कोई काम कर रहे हैं तो भी आप विरोध जरूर करिए। अब देश के लोग जाति धर्म वर्ण वर्ग नहीं देख रहे हैं, देश की अर्थव्यवस्था देखिए, आज पांचवी अर्थव्यवस्था हो गई। देश को ऐसा प्रधानमंत्री मिला है, बिल्कुल अब आप कभी सत्ता में नहीं आने वाले हैं, क्योंकि इस देश की जनता ने और सभी प्रदेशों की जनता ने देखा है कि आपने देश के लिए कोई कार्य नहीं किया, योजना भी अपने परिवार के लिए लेकर आए, और अगर कोई कार्य किए सिर्फ वोट के लिए कार्य किए कि हमारे वोट में वृद्धि हो जाएगी। bhartiya janta party की सरकार राष्ट्रवाद की विचारधारा, विकासवाद की विचारधारा को लेकर आगे बढ़ रही है और जनता का पूर्ण समर्थन है। हम विपक्ष के लिए कार्य नहीं कर रहे हैं, हम जनता के लिए कार्य कर रहे हैं और आगे भी जनता के लिए कार्य कर रहे
नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का the news में। आपको बता दें कि इस वक्त भारत में अगर किसी चीज को लेकर सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है या यूं कहिए कि विपक्ष के पेट में अब दर्द हो रहा है, तो वो भारत वर्सेस इंडिया के मुद्दे को लेकर हो रहा है। क्योंकि विपक्षी गठबंधन ने अपना नाम तो इंडिया रख लिया, लेकिन अब इंडिया नाम को हटाकर भारत लाने की कवायद चल रही है, यानी भारत का इस्तेमाल अब किया जा रहा है। जैसे हाल फिलहाल में G20 रात्रि भोज के पत्र पर जो है President of Bharat लिखा हुआ था। अभी भी आप देखेंगे प्रधानमंत्री Narendra Modi को भी जो निमंत्रण आया उसमें भारत के प्रधानमंत्री को निमंत्रण लिखा गया था। तो ये भारत जो नाम आ रहा है इससे विपक्ष को तकलीफ हो रही है। वो कह रहे हैं कि नाम तो इंडिया होना चाहिए, भारत को क्यों लेकर आया जा रहा है, उन्हें इस बात से भी तकलीफ हो रही है। ऐसे इस तमाम मुद्दे पर चर्चा करने, खासकर इंडिया वर्सेस भारत के मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद है BJP प्रवक्ता S.N Singh जी। तो S.N Singh जी से हम जानेंगे कि उनका क्या कहना है। सर, आखिर विपक्ष को क्यों इस भारत शब्द से तकलीफ हो रही है, जबकि भारत में ही रहते हैं, भारत में ही राजनीति करते हैं, भारत की जनता ही उनको आप कह सकते हैं कि जो है सीट दे रही है, बैठने की जगह दे रही है, इतना ऊंचा पोस्ट दे रही है, लेकिन भारत नाम से ही तकलीफ है।
हैं। देखिए, Modi जी ने एक गाना गुनगुनाया कि भारत हमको जान से प्यारा है, और मुझे लगता है कि पूरे देश के लोग उसको गुनगुनाते हैं कि भारत हमको जान से प्यारा है। लेकिन भारत में ही कुछ लोगों को मुग़ल प्यारे हैं, कुछ लोगों को अंग्रेज प्यारे हैं और भारत से नफरत है। तो हालात ये हुआ कि हमने एक मल्टीविटामिन टॉनिक दिया, लेकिन भय वाला विपक्ष समझा कि ये जहर है, कोई यूनानी डॉक्टर के पास भाग रहा है, कोई वैद्य के पास भाग रहा है, और बयान देखिए कैसे कैसे आ रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि भैया ये हो ना हो, ये अमृत हो, कहीं हम इससे वंचित ना रह जाएं, क्योंकि मुलायम सिंह जी भी कहे थे, उन्होंने तो प्रस्ताव ले आया था 2004 में, लालू जी भी कई बार बयान दे चुके हैं। तो अब विपक्ष में घमासान मचा है, वो समझ ही नहीं पा रहे हैं कि अगर ये अमृत है और हम इससे वंचित रह गए तो अमृत तो कैसे मिलेगा, ये भाजपा को ही ना मिल जाए। फिर सोच रहे हैं कि ये कहीं जहर ना हो, तुष्टिकरण जो हम करते हैं हमारे वोट ना खिसक जाए, भाई मुगलों वाले वोट, अंग्रेजों वाले वोट, इनका क्या होगा। तो विपक्ष में खूब घमासान मचा हुआ है। हम तो आपके चैनल पर भी गुनगुना रहे हैं कि भारत हमको जान से प्यारा है, और आगे भी गुनगुनाते रहेंगे कि भारत हमको जान से प्यारा है।
तो सर, जैसा कि आपने खुद भी बताया कि मुलायम जी का भी ये कहना था, भारत नाम की दलील दे रहे थे, लालू प्रसाद यादव का भी एक पुराना वीडियो वायरल हो रहा है जहां पर कह रहे थे कि भारत को अप्रूवल दे चुके हैं। तो ऐसे में खुद भारत का राग अलापने वाले आज जब इंडियन गठबंधन का हिस्सा बन गई है तो भारत नाम से किनारा कर रहे हैं।
देखिए, विपक्ष को एक बीमारी हो गई है और उस बीमारी का इलाज जनता कर रही है, लेकिन फिर भी अभी बीमारी जा नहीं रही है। मुझे लगता है आने वाले चुनाव में ये बीमारी चली जाएगी। विपक्ष को बीमारी ये हो गई है कि Modi जी अगर देश के लिए भी कोई काम कर रहे हैं तो भी आप विरोध जरूर करिए। सनातन पे भी देखी होंगी, इस पे भी आप देखिए, मतलब Modi जी अगर अच्छा कर रहे हैं, जनता के लिए कार्य कर रहे हैं, तो पार्टियों को लग रहा है कि हमारे लिए क्यों नहीं कार्य कर रहे। अरे भैया, वो आपकी पार्टी नहीं है कि आप तुष्टिकरण की राजनीति करते थे, एक धर्म के लिए कार्य करते थे, तमाम अधर्म के भी कार्य करते थे। इस समय देश का मान सम्मान बढ़ाने का कार्य हो रहा है, देश का जो गौरव है, देश की जो संस्कृति है, जो देश का वास्तविक इतिहास है, उसको बताने का कार्य हो रहा है। भाई आपके लिए अकबर महान थे, Modi जी के लिए, bhartiya janta party के लिए अकबर महान नहीं, महाराणा प्रताप, शिवाजी महान है। हमारे देश के जो वीर सपूत हैं, सुभाष चंद्र बोस जी महान हैं, हमारे लिए महात्मा गांधी महान है, हमारे लिए वीर भगत सिंह महान है। तो जब हम ऐसे चीज़ों को करते हैं, उनका प्रचार प्रसार करेंगे, उनके लिए बड़े-बड़ी उनके नाम से बड़े-बड़े योजनाओं की घोषणा जब करेंगे, तो कुछ लोगों को दर्द होता है, परिवार वाली पार्टियों को दर्द होता है कि हम सत्ता से दूर होके इतना बिखर गए कि अब बताइए हम अपने परिवार के नाम से भी दवा बना के योजनाएं नहीं ले आ पा रहे हैं। उनको समझना होगा कि सरकार ही नहीं बदली है, विचार बदल गया है पूरे देश का। अब देश के लोग जाति, धर्म, वर्ण, वर्ग नहीं देख रहे हैं। देश की अर्थव्यवस्था देखिए, आज पांचवी अर्थव्यवस्था हो गई। देश को ऐसा प्रधानमंत्री मिला है जो होली, दिवाली, दशहरे में सैनिकों के बीच में जाकर होली दिवाली मनाने का कार्य करते हैं, जो वैज्ञानिकों के साथ कंधे से कंधे मिलाकर चलते हैं, जो भारत की आन बान शान तिरंगे की रक्षा के लिए 24 घंटे कार्य करने का कार्य करते हैं, जो 370 को समाप्त करते हैं, भव्य राम मंदिर के निर्माण में सहयोग करते हैं। ऐसा देश को प्रधानमंत्री मिला है जो अंत्योदय की परिकल्पना को पूरा करता है, जो गांव गरीब की खुशहाली के लिए कार्य करता है, जो आवास, बिजली, पानी, सड़क सुरक्षा, शिक्षा, स्वास्थ्य जैसे मानकों को पूरा करके देश में जो गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले लोग थे, ऐसे 17 करोड़ लोगों को आदरणीय प्रधानमंत्री जी की योजना के नाते आज वो गरीबी रेखा से बाहर आए। तो जब गरीब bhartiya janta party के साथ आ रहा है तो जो गरीबों पे अत्याचार करने वाली ऐसी पार्टियां थी जो वोट बैंक समझती थी, निश्चित तौर पे उनको भय लग रहा है कि वो कभी अब सत्ता में नहीं आएंगे। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से बता देना चाहता हूं, बिल्कुल अब आप कभी सत्ता में नहीं आने वाले हैं, क्योंकि इस देश की जनता ने और सभी प्रदेशों की जनता ने देखा है कि आपने देश के लिए कोई कार्य नहीं किया, योजना भी अपने परिवार के लिए लेकर आए, और अगर कोई कार्य किए सिर्फ वोट के लिए कार्य किए कि हमारे वोट में वृद्धि हो जाएगी। लेकिन bhartiya janta party की सरकार ने जब 370 समाप्त किया तो हमारे सहयोगी जेडीयू उस समय हमारी इस विचारधारा से मेल नहीं खाता था, तो भी हम देश के लिए कार्य किए। bhartiya janta party की सरकार राष्ट्रवाद की विचारधारा, विकासवाद की विचारधारा को लेकर आगे बढ़ रही है और जनता का पूर्ण समर्थन है। हम विपक्ष के लिए कार्य नहीं कर रहे, हम जनता के लिए कार्य कर रहे हैं और आगे भी जनता के लिए कार्य कर रहे
सर, एक और दिलचस्प चीज देखने के लिए मिली कि ममता बनर्जी उन विपक्षी नेताओं में से एक है जो लगातार भारत को लेकर बयानबाजियां कर रही है। उन्होंने अभी हाल फिलहाल में कड़ी आपत्ति भी जताई थी कि राष्ट्रपति की तरफ से जो पत्र है उसमें जो है राष्ट्रपति, भारत की राष्ट्रपति लिखा था, ना कि इंडिया लिखा हुआ था। और अब उन्होंने उसी लेटर को जो है रात्रि भोजन का जो उनको आमंत्रण था उसे एक्सेप्ट कर लिया है, शनिवार को Delhi भी जाने वाली है। तो ये अचानक से नाराज थी और अचानक से मन का परिवर्तन, इसके पीछे का कारण?
हैं। देखिए, मैं आपको पहले भी बताया था, आज भी बता रहा हूँ, बहुत सारे लोग इस दुविधा में हैं कि इस अमरत्व को छोड़ें या पी जाएं। छोड़ते हैं तो बाद में ये होगा कि हमें अमरत्व तो मिला नहीं, और पी जाते हैं तो तुष्टिकरण पूरी नहीं हुई। तो सुविधा के अनुसार बहुत सारे लोग स्वीकारेंगे। मैं तो बताना चाहता हूँ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिखा रहता है और उसको हिंदी में नीचे भारत सरकार लिखा रहता है, इंडिया की सरकार तो लिखा नहीं रहता है। और ये BJP के शासनकाल में नहीं, जिस जिसका भी शासनकाल रहा इस देश में, सब में भारत सरकार और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दोनों को स्वीकारा गया। और मैं कह रहा हूँ, भारत नाम से इतनी नफरत क्यों है भाई? इंडिया सब तो बाद में जुड़ा ना, 200 साल, 150 साल, 50 साल, 60 साल, 70 साल से लोग इंडिया कहने लगे ना, उसके पहले तो भारत ही था। और भारत से इतनी नफरत क्यों है भाई? अंग्रेजों से मोहब्बत, मुगलों से मोहब्बत और भारत से नफरत, ये विपक्ष की फितरत, ये जनता देख रही है। और मुझे लग रहा है कि आने वाले समय में जनता सूद सहित इसका जवाब देगी।
तो जैसा कि आपने S.N Singh ji को सुना, उन्होंने बड़े सुंदर तरीके से बताया है कि विपक्ष को आखिर भारत नाम से इतनी आपत्ति क्यों है, जबकि भारत में ही रहते हैं, भारत में ही राजनीति करते हैं, भारत की जनता से ही वोट मांगते हैं, लेकिन अगर पत्र पर भारत लिखा हो या फिर अगर भारत के राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री करके संबोधित कर दिया जाए तो उन्हें बेहद ज़्यादा आप कह सकते हैं परेशानी होने लगती है। तो ऐसे में आपने चर्चा पूरी सुनी है, अब इस पर आपकी भी जो राय हो हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके ज़रूर साझा करिएगा। धन्यवाद।